अगर आपके पास एक लाग रुबे इस कैश में होगे तो आप उसका क्या करोगे नया घर खरीदोगे, वैकेशन पे जाओगे, नहीं कार ले लोगे, नया आइफोन ले लोगे और वारन बफेट के साथ एक डिनर करोगे वैल, बहुत सरे लोग हमेशा ही उपर वाले उप्सन चूज करेंगे, लेकिन गाइस पियर, जो कि एक इन्वेस्टर है, उन्होंने वारन बफेट के साथ दिनर करने का उप्सन चूज कर लिया वारन बफेट एंड गाइस पेर के साथ और एक इंडियन इन्वेस्टर था जिनका नाम मोहनिश पबराय है और अगर मोहनिश जी के ऊपर आप पाच मिनिट का एक शॉर्ट वीडियो चाते तो नीचे कमेंट बॉक्स में सिर्फ M टाइब कीजिए चलो गाइस जल्दी जल्दी सिर्फ कमेंट बॉक्स में M टाइब कीजिए ताकि तुम और में मोनिश जी के बारे में और उनके इन्वेस्टिंग स्राटिजी के बारे में कुछ अच्छा सिख जाए तो नीचे कमेंट करो M 12345678910 ओके फाइन आई होप अपने कमेट कर दिया होगा गाइस पियर हमेशा वरन बपेट को कॉपी करते थी अगर हम लोग फिल्में एक्टर, एक्टरेस को कॉपी कर सकते हैं तो रियल लाइफ में जो हीरो है, रियल लाइफ में जो इन्वेस्टिंग के बाद्शा है उन्हें क्यों नहीं कॉपी कर सकते, क्यों अच्छे लोगों को हम कॉपी नहीं कर सकते ये सवाल हमेशा गाई के मन में आता था गाई स्पियर ने अपने इन्वेस्टिंग करियर में एक अच्छा कासा पोर्टफोलिय बनाए और बहुत ही तगड़ा बफिट कम है तो अभी हम इस पाच मिनिट में गाई स्पियर से वेले उनिस्टन की पाच लेसंस सिखेंगे तो चोलो देखते हैं वारन बफिट से गाई ने क्या पाच रूल सिखे हैं अगर समंदर में कोई शीप हो तो उसे कमपास गाईड करता है उसी तरह अपने लाइफ में अपने गोल की दरफ बढ़ने के लिए अपने पास भी एक कमपास होना चाहिए कमपास मतलब गाईड या फिर मेंटर जैसे ही पहले ही मेंशन किया था गाईस पियर हमेशा वारन बफिट को फॉलो करते थे वारन जी इस कमपानी में इन्वेस्ट करते थे उस कमपानी का एन्यूल रिपोर्ट गाई धंटो तक पढ़ते थे क्यों Warren Buffett ने इस company में invest किया है कि उनको ऐसा क्या दिखा जो मुझे नहीं दिखा अगर आप ध्यान से सोचोगे तो जब हम बच्पन में थे जब हमने बोलना चलना सब बड़ों को देखके बड़ों को copy करके ही तो सिखा है So this is natural और यही success की key है और एक बाद अगर वो इस दुनिया में भी नहीं है तो उसे लिखी हुई books उसके lessons उसने deliver की हुई speech उससे आप बहुत सारी चीज़े उससे सीख सकते हो आप जिदर जाना चाते हो उदर पहले से ही कोई गया हुआ है तो उसे रास्ते में जो भी मुश्किले आती है वो पता होती है तो उनसे सीखो और वो mistakes repeat मत करो Lesson No.2 Depth मतलब कर जा जैसे कुछ चीज़े बहुत अच्छे होती है उसमें books read करना ऐसे लोगों की speech देखना जो successful है इस चैनल को subscribe करना और अच्छे ची knowledge मिलना ऐसी चीज़े आपको life में आगे बढ़ाएगी और कई चीज़े आपको जिंदेगी में नीच लाएगी उसमें No.1 Depth इन्वेस्टिंग के बारे में Warren Buffett साहब कहते है उनके सिर्फ दो ही नियमे No.1 Never lose your money and No.2 Never forget rule No.1 2010 में जब USA में market crash हुआ था तब market सीधा 14,000 points से 6,000 points पे आ चुका था मतलब सीधा 57% का loss और सोचो उस वक्त किसी आदमी ने अपने family से relative से, friends से या फिर bank से loan लेके पैसे invest किये होते तो उसे कितना loss होता और कितना tension होता So Warren Buffett हमेशा कहते है जितने आपकी खुद की saving है जितके अपके खुद के पैसे उतने ही invest करो देख लेके, मतलब कर्ज लेके investing एक intelligent investor कभी नहीं करता Rule number 3, create your Omaha हमेशा इंडियन महबाब अपने लड़कों को दूसरे से compare करते है जैसे कि, देख, सर्मा जी का बेटा कितनी अच्छी तरीके से पढ़ रहा है देख वो कितनी अच्छी तरीके से कमा रहा है और तू देख और इसी करा हम भी subconsciously अपने mind में अपने आपको दूसरों से compare करते हैं Warren Buffett कहते हैं, ऐसा मत करो अगर आपके मन में target 15% return है annually तो अगर दूसरों को 25% profit होता है तो उससे आप sad मत रहो क्योंकि आपके लिए success की definition 15% ही जो कि अपने अच्छीव कर लिए लोग हमेशा stock market में दूसरों से compare करते हैं in terms of profit और एक दिन ज़्यादा profit के लालच में दूब जाते हैं Rule number 4, investing routine इसमें Guy Spier and Warren Buffett गोलते हैं अपकी investing routine होनी चाहिए आप market के emotions में ना आके हर तीन मेने में, छे मेने में या बारा मेने में आपका portfolio revise करेंगे Warren Buffett इंटर्विव में हमेशा कहते हैं Don't spend your time and brain power for continuously watching ups and downs of company stock, crops day trading वाले जो होते हैं वो हमेशा यही चीज़ करते हैं company के ups and downs होने वाले graph देके कुछ tension में आ जाते हैं जो कि कई बार सर्च नहीं होता और market के emotions के वज़े से ups and downs आते रहते हैं ऐसे लोग अपना time and brain power waste करते हैं, सो हमेशा आपको long term में focus करना चाहिए, ना कि short term में follow the fundamentals and not the trend ऐसा Warren Buffett हमेशा कहते हैं सो अब हम पोच्चुके final point के उपर, जो कि don't chit chat about your investment so अगर आपको अभी तक के points अच्छे लगे, तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए, ताकि हर रोज ऐसे knowledgeable video आप miss ना करो, सो चलो discuss करते हैं last point, आपने select की हुई companies, आपने invest की हुई पैसे, आपके portfolio का size ये कभी भी अपने दोस्तों के साथ family के साथ share मत करो, क्योंकि उनको आपकी strategy आपने जो भी research की है, वो पता नहीं है, example, Jio के shares खरीदने का decide किया है ताकि आपकी studies आपको बताती है अगले 2-3 साल में उसकी value बढ़ने वाली है, so उसके लिए अपने 3-4 घंटे बेट के company के annual reports पड़े बट जबी भी आप अपने friend को बोलते हो, कि मैं Jio में invest कर रहा हूँ आपका friend बोलता है, अरे यार अभी Elon Musk की Starlink जैसी बड़ी company इंडिया में आ रही है, तो Jio को कोई पूछने वाला नहीं है, तो देखो इस scenario में आप upset हो गए और आपकी बताई हुई study फेल हो गए, लेकिन आपने जो study की है, शायद वो सही भी हो सकती है और आपके दोस्त को ये पता ना हो तो अपने जो भी study की है वो दूसरों को कभी भी explain मत करो मिलते हैं next time ऐसे informative वीडियो के साथ और तब तक आप ये वीडियो हमेशा अपने दोस्तों में और family में share कीजे ताकि ये valuable knowledge उनको भी मिले